हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। इस वीडियो में हम CAIIB का important component that is bank financial management, उसका module A chapter 4 documentary letter of credit, इस आ, से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट एक टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं। एंड इस टॉपिक से किस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उसको भी हम यहाँ पर देखेंगे, right. So this video is part of our foundation series, जहाँ पर इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को डिस्कस किया जाता है along with which kind of question can be asked in the exam and which kind of question has been asked in the exam. ठीक है, दोनों ही हम देखते हैं। But before moving ahead let me just remind you, if you are preparing for the CAIIB exam then you should definitely consider some guidance, because the exam uh, जो पेपर्स है इसके टेक्निकल है एंड साथ के साथ टाइम uh, भी कम होता है हमारे पास, राइट। तो we have come up with the master course, चारों कंपोनेंट्स से रिलेटेड ये कोर्स है, A B M, B F M, A B F M and B R B L. Let's say कोई कंपोनेंट आपका क्लियर हो गया तो इंडिविजुअल कंपोनेंट रिलेटेड भी ये कोर्स प्रोवाइड किया गया है। तो इस कोर्स में मिल क्या रहा है, you are getting short recorded videos 15-15 minutes के, so that you can just watch during the go. ठीक है, अपने ब्रेक टाइम, कम्यूट टाइम को अच्छे से आप यूटिलाइज कर सकते हैं। साथ के साथ you are getting MCQs with respect to all the जो चैप्टर्स है, MCQs आपको प्रोवाइड किए गए हैं for practice, full length mock test so that you can practice before the exam. And finally also we are providing the notes and uh, live classes so that आपका रिवीजन अच्छे से हो जाए। तो everything is part of this particular master course. You can avail that by clicking on the link given in the description. और अगर आप अभी इसे अवेल कर रहे हो तो CAIIB 75 is the code to be used so that आपको जो है 75% का discount on this courses provide कर दिया जा सके। ठीक है, तो we have discussed a lot of things related to letter of credit. अब हम पार्टीज कौन कौन से इन्वॉल्व है Letter of credit में वो देखेंगे। इंपोर्टर या बायर जो है एप्लीकेंट है, because ये अप्लाइज की Letter of credit इश्यू करिए एंड वो इशूइंग बैंक के पास जाता है। तो इस एप्लीकेंट आर्टिकल 5 यूसीपी 600 के तहत ये चीज़ दी गई है कि Letter of credit related instructions को अमेंडमेंट करना है तो इशूइंग बैंक को ये जो इंपोर्टर है वो बताएगा। और बैंक्स को इंडेमनीफाई करना है, यानी कि कोई भी ऑब्लिगेशंस फॉरेन लॉस से रिलेटेड हैं तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ये Letter of credit का जो ट्रांजैक्शन है होना चाहिए एटीन्थ आर्टिकल ऑफ यूसीपी 100 के हिसाब से, 600 के हिसाब से। इशूइंग बैंक यहाँ पर होता है, this bank is the buyer's bank. ठीक है, बायर का जो बैंक है उसे इशूइंग बैंक कहते हैं, जो Letter of credit इशू कर रहा है। और बायर का क्रेडिट वर्दीनेस देखना है, because सारी पेमेंट फाइनली बायर ने करनी है, बैंक अपना गारंटी दे रहा है एलसी के through. What bank is providing guarantee, तो it has to check the credentials ना, it has to check the financials actually of the importer. Undertaking यहाँ पे देना है, अगर आप ऑन साइट पे कर रहे हैं या यूजेंस पेमेंट है, ये क्या है, अंडरटेकिंग देना है। रिस्पॉन्सिबल क्या आ, है कि डॉक्यूमेंट्स वगैरह चेक करना है एप्लीकेंट का, और 5 वर्किंग डेज में अगर डॉक्यूमेंट सही नहीं लग रहे तो it can reject the thing. Discrepancies क्या हो सकते हैं, एप्लीकेंट को अप्रोच करके आ, जो भी चेंजेस कराने वो कराए जा सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स Held for instructions from negotiating, एक नेगोशिएटिंग बैंक ये कह रहा है कि अभी रुको, पहले थोड़ा चेक करना है, तो वो उस चीज़ को इन्फॉर्म करना है टू द एप्लीकेंट कि हाँ it has been held for further instructions from the negotiating bank. अब एडवाइजिंग बैंक uh, की अगर हम बात करें तो ये जो सेलर uh, है उसके पास उस उसका बैंक है, सेलर का बैंक को हम एडवाइजिंग बैंक कहते हैं। तो एडवाइज uh, देना, if he wishes to advise और नॉट, ये डिसीजन आर्टिकल 9 ऑफ यूसीपी के तहत सेलर को बता देना है कि ये जो एलसी है, चलो आपने कहा है कि एडवाइस करो, but whether I am willing और not I will tell you. LC authentic नहीं है तो एडवाइजिंग बैंक को एज वेल एज एप्लीकेंट सभी को जो है इन्फॉर्मेशन मिलनी चाहिए। अब कंफर्मिंग बैंक कौन है? This is the bank which confirms. तो जो भी इशूइंग बैंक है, ये बैंक लेट से छोटा बैंक है, स्मॉल बैंक है, तो इस बैंक के साथ एसबीआई आकर कह रहा है कि I will confirm your particular transaction. तो इस बैंक पर ज़्यादा भरोसा नहीं है, बट एसबीआई पे तो भरोसा है, है ना। तो एसबीआई if it confirms कि हाँ I will be making the payment, I will be taking care of the LC, तो you will go for it. तो इस बैंक ने शुरू किया, इस बैंक ने ख़त्म किया चीज़ों को, ठीक है। तो that is the thing. Small letter of credit, ये Letter of credit confirm करते हैं, गारंटी भी प्रोवाइड करते हैं, एडवाइस भी प्रोवाइड करते हैं, तो सभी बन सकता है confirming bank. Inform issuing bank को इन्फॉर्म करना है अगर कंफर्म नहीं करना चाहते हैं, बेनिफिशियरी को इन्फॉर्म करना है। There is negotiating bank. तो नेगोशिएटिंग बैंक मेनली जो Letter of credit के टर्म्स है एंड जो भी डॉक्यूमेंट्स इन दोनों को कंपेयर करके are the are these two compatible and enough, इस चीज़ को चेक करता है। डॉक्यूमेंट्स एंड नेगोशिएट करता है आर्टिकल 12 एंड 14 के तहत। देयर इज रीइम्बर्सिंग बैंक, जहाँ पर जो इशूइंग बैंक है this has to provide some money, ठीक है। इशूइंग बैंक को पैसे भेजने या फिर जो एडवाइजिंग बैंक है that has to provide the money, तो इशूइंग बैंक उसको दे रहा है। तो इन बैंक्स को रीइम्बर्स करने के लिए एक बैंक होता है। लेट्स से इनके पास प्रॉपर मनी नहीं है या फिर अकाउंट्स जो है ओपन नहीं है, तो नॉस्ट्रो वॉस्ट्रो अकाउंट्स जिस भी बैंक में ओपनड है ऑफ this importer exporter ये चीज़ें, तो that particular bank becomes a reimbursing bank. ये आप ही देखो ये transactions and then we will make the further payments जो भी चाहिए। आर्टिकल 13 के तहत bank to bank reimbursement related provisions हैं यूसीपी 600 के, एंड ये सारे जो है uniform rules for bank to bank reimbursements U R R seven two five rules इसके तहत बाउंड है, इसमें जो भी दिया हुआ है उसके हिसाब से आपको आगे बढ़ना है। And the beneficiary of all of this is the exporter या सप्लायर, ठीक है। कोई कॉन्ट्रैक्चुअल रिलेशनशिप नहीं होना चाहिए with the banks importers, already article 4 के तहत ये दिया हुआ है। एंड बैंक्स का प्रोटेक्शन यहाँ पर किस तरीके से हो रहा है, if at all there is some discrepancy some issue, तो आर्टिकल 34 में दिया हुआ है bank do not assume any responsibility for genuineness of document. Document के जेन्युइननेस बैंक का रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। कोई loss during delay transmission message documents telecommunication, तो वो बैंक का रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है आर्टिकल 35 के तहत। आर्टिकल 36 में दिया हुआ है और ये सारी यूसीपी डीसी जो है 600 उसके आर्टिकल्स हैं, ठीक है।
36 में दिया हुआ है कि banks do not take the responsibility of any loss, acts of God, civil riots, floods के वजह से अगर गुड्स वगैरह में लॉस हो जाता है तो that is not the responsibility of bank. Article 37 में banks do not take responsibility for the act of correspondent bank, जो भी बाकी बैंक्स है उनका कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी स्पेसिफिक बैंक्स नहीं लेते हैं, ठीक है। लेट्स से इंडिया एसबीआई है, इसका करस्पॉन्ड ये यूएस में कुछ डील चल रहा है ट्रेड uh, इससे रिलेटेड एलसी इशू किया हुआ है, बट वहाँ पर एसबीआई का जो करस्पॉन्डेंट बैंक है उसने गलती कर दी, कुछ इशू कर दिया, तो that is not the responsibility of SBI, ठीक है। They have to take care of it. Applicant is liable to pay the charges, तो इसके चार्जेस एप्लीकेंट को पे करने हैं। Uh, if the charges were on account of third party and could not be collected. Further, the applicant is liable for any acts done or losses occurred due to foreign loss. ठीक है, कोई foreign loss, कोई भी issues होते हैं तो applicant जो importer है he will be responsible, bank responsible नहीं है उस चीज से related. So these are the different things. Now let us answer this question. A dash gives a definite undertaking in addition to the issuing uh, that of issuing bank at the request of the issuing bank to make payment on presentation of documents as per the terms and conditions of the letter of credit. तो payment कौन करता है? Advising, negotiating, confirming या reimbursing bank. तो generally uh, एक undertaking on behalf of the issuing bank कौन देता है? Confirming bank देता है कि ठीक है ये तो involved है but I am confirming this thing, I will be making the payment. तो the answer is C, confirming bank. This is your homework question. Please read this and try to answer the question in the comment section. Let's see who gives the right answer. If you have any other queries, आप 8146207241 पर ज़रूर हमें बता सकते हैं कॉल करके, and you can ask hello@edutap.co.in पर आप मेल ड्रॉप करके भी हमें बता सकते हैं कि आपकी क्वेरी क्या है and it will be resolve. ठीक है, ऑल द बेस्ट एंड जय हिंद।